वेलकम बेक दोस्तों यह होरर लव हिंदी और आज हम देखेंगे एक एस मुवी जो की बहुती ज़्यादा मिस्टीरियस है इस मुवी का नाम है वेंजेंस तो दोस्तों मुवी की शुरुआत में हम एक वीडियो टेप की फुटेज़स देखते हैं जिसमें इव नाम की आकर अपने घर में जाता है और खाने के लिए कुछ बनाता है जिसके बाद में वो खाना लेकर अपने बेस्पेंट पर जा रहा था जहां पर एक लड़की बंद हुई थी और यह लड़की और कोई नहीं बलकि मुवी की शुरुआत में दिखाए गई इव ही थी वो आदम के उपर उससे दे मारती है जिसके बार में वो उससे चाबिया चीन कर खुद को आजात करती है फिर अब इव बाहर आती है और वो पाती है कि वो रिगिस्तान के बीचों बीच में है इव वहाँ पर पड़ी हुई वेन से भागने के सोची रही थी लेकिन उस गाड़ी की च कि फोटो भी मिलती है जिने इस आदमी ने किड्नेप करकर रखा हुआ था फिर वहाँ पर इव को एक डिलन नाम की लड़की का फोटो दिखता है जिससे उसे कुछ याद आ रहा था लेकिन वो ठीक से उसे याद नहीं कर पा रही थी और फिर इव वहीं के बात्रूम में ज के कंदे पर एक गोली फायर करती है और वह आदमी कहता है कि वह एक ही शर्ट पर बताएगा कि उसे होस्पेटर ले जाया जाए ताकि वह गोली से ना मरे और वह सब भी लड़कों के बारे में उसके बदले में बता देगा इव उस किड्नेपर से प्रॉमिस करती है और वह कि बाकी की लड़किया अलग अलग लोकेशन्स पर हैं और उन्हें ढूमने के लिए उन्हें यहां से निकलना होगा फिर इव उपर रूम में जाकर एक रोल में रस्ते से लूप बना कर लाती है और उसे किड्नेपर के गले में डालती है ताकि किड्नेपर कोई भी चलाकी करे तो वो उस लूप को खीच कर उसका गला महीं पर दबा दे फिर इव उस वेन में आकर बेटती है और वो किड्नेपर उसे पहले गर में ले जाता है जहां पर वो लड़की बड़ा अजीव भेव कर रही थी और जोड़ जोग से चिला रही थी और इव उससे कहती है कि वो यहां पर उसे बचाने के लिए आई है वो लड़की इव की एक भी नहीं सुनती और वहां से जल्दी जल्दी भागती है वो लड़की इतनी ज़ादा वुकलाई हुई थी कि उसे कुछ भी समझ नहीं आता और वो भागती भागती सीधा एक नुकीले तीरों पर गिर जाती है और वहीं पर मर जाती है जिसे देखे कर एव को बहुत बुरा लग राता क्योंकि वो उस लड़की को नहीं बचा पाई फिर इव किडनेपर को बाहर लाकर उसे दूसरी लड़की के पास ले जाने को कहती है और वो उसे एक बिल्डिंग में ले आता है और कहता है कि दूसरी लड़की इस घर के अंदर है इव उस किडनेपर को घर के अंदर लेकर आती है जहां पर वो लड़की चेन से जकड़ी इव किड्नेपर को उस लड़की को खोलने को कहती है और वो किड्नेपर उस लड़की को खोलते समय उसके कान में यह कह देता है कि इव यहाँ पर उसकी जग लेना चाहती है और इससे सुनकर दूसरी लड़की पैनिक हो जाती है और वो इव पर ही अटेक कर देती है वो इधर तब तक उस किड्नेपर ने खुद को आज़ात कर लिया था जिसे देखे कर इव उसके पेर में एक गोली मारती है और उसके सर पर ब्लोक से कई सारे वार भी करती है तब ही इव की आखों के सामने कुछ फ्लेशबेक्स आते हैं जिसमें वो बेस्मेंट वाली लड़की थी और वो उसके पास में थी फिर इव किड्नेपर को कार में लाकर बान देती है जहांपर किड्नेपर उससे कहता है कि वो उससे पूलिस के हवाले कर दे और इव कहती है कि कुछ लड़के अभी भी बची हुई है वो किड्नेपर को उन लड़कियों के पास ले जाने को कहत और फिर धीरे धीरे किड्नेपर एव को एमोशनली ब्लेकमेल करने की कोशिश करता है जैसे कि वो किड्नेपर बाकी लड़कियों करता था। खोल देती है और वहाँ पर दो आदमी इंटर होते हैं और इने देखे कर ईव को याद आता है कि जब वो बैस्मेंड में केट थी तब यह दोनों आदमी वहाँ पर आया करते थे वो दोनों वेन में आकर बेटते हैं लेकिन वेन स्टार्ट नहीं होती इव को बड़ा गुस्सा आ रहा था और अगेन इव की आखों के सामने बेस्मेंट वाली लड़की का फ्लेश बेक आ रहा था जिस लड़की के साथ में इव बाहर आई थी उसका नाम लिया था और वो किड्नेपर को वेन में देखकर नहीं पेचान पाती और कहती है कि ये वो किड्नेपर नहीं है जिसने उसे किड्नेप किया था ये कोई और आदमी है इव फिर उस किडनेपर से बाकी लड़कियों के बारे में पूछती है और फिर किडनेपर उन्हें एक पूरानी बिल्डिंग में ले जाता है जहाँ पर इव और लिया अंदर जाकर देखते हैं कि वहाँ पर कई सारी लड़किया किडनेप हैं वे लड़किया ईव को पताती है कि पहले उन्हें किड्नेप करके कहीं और रखा गया था और फिर कुछ समय के बाद में यहाँ पर लाए गया और अब उन्हें यहाँ से दूसरे जगह बेचा जाएगा ईव को महसूस होता है कि यहाँ पर और कोई भी है और वो बाहर आकर देखती है तो उसे पता लगता है कि गिड्नेपन ने खुद को आजाद कर लिया है उसने वेन में रखे फोन से किसी को फोन लगाया था और अंदर आकर ईव लिया से कहती है कि वो लड़कियों के साथ में ह के बुलाए इव जब वापस वेन के पास पहुचती है तो वहाँ पर किड्ने पर इव का ध्यान बठकाता है और पीछे से एक और आदमी आकर इव को पंच करत के गिरा देता है ये दूसरा आदमी वही था जिसने लिया को किड्नेप किया था और ये अब इव को मारने ही वाल के पेर में हतोड से वार करकरके उसके पेरों को तोड़ डालती है और वो उससे बाकी लड़कों के बारे में पूछती है वो उन्हें आकरी लड़की की लोकेशन के बारे में बताता है जिसके बार में इव और लिया उस लड़की को बचाने के लिए निकल जाते हैं रास्त कि इव को ये पता लगता है कि किड्नेपर का नाम फिल है और उसका भी एक परिवार है फिर इव और लिया आकरी घर में पहुचते हैं जहां पर अंदर आने पर इव देखती है कि अंदर रोनी मतलब कि उसका बोईफरेंड बड़े मज़े से बिठा हुआ है रोनी उसे देख कर बहुत ज्यादा खुश है इव उसकी बातों में आ जाती है और अपनी गन को नीचे कर लेती है लेकिन तब भी उसे दिवार के पीछे से एक लड़की की आवास सुने पड़ती है और यहां पर देखती है कि रोनी के कई लड़कों के साथ में फोटोज है इव रोनी से कम के सब मिलकर रेकेट चलाते हैं और लड़कियों को किड्नेप करके बेचते हैं इव को अपने बॉइफ्रेंड के बारे में जानकर बहुत ज़्यदा गुस्सा आता है और वो अपना गुस्सा रोनी को मार कर निकालती है बाहर किड्नेपर वेन में था और भागने की किया और अब वो उसका होस्पिटल ले जाने के वादा पूरा करें लेकिन लिया कहती है कि अभी एक और काम बचा हुआ है फिर हम एक फ्लेशबेक देखते हैं जहां पर इव रोनी से फीले यानि कि उस किड्नेपर का एडरस ले रही थी और वो उसे वहाँ जाने के लिए म उसकी बहन थी जिसके सांद भी किड्नेपर ने रेप किया और उसे वहाँ पर मार डाला था और यह सारी बाते याद आने के बार में इव फिर से किड्नेपर के घर पर जाती है उसकी बहन का बदला लेने के लिए जहां पर किड्नेपर की बेटी वहाँ का दर्वाजा लगा रही थी और इतने में इव उस दर्वाजे को लगाने से रोक लेती है जिससे कि हमें पता लगता है कि इव ने किड्नेपर को छोड़ने का इरादा बदल लिया है और अब वो उसे भी दूसरों की तरह मारने वाली थी और इसी के साथ में ये मूवी यही पर खत्म हो जाती है सारे वीडियो मिल जाएंगे और हाँ वीडियो किसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में